नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News LSE पर भारत और चीन के वीज एक बर फिर तनाव बढ़ा है जी हाँ आपको बता दे कि 45 सल बाद LSE पर भारत और चीन के वीज फाइरिंग हुई है पूर्वी लद्दाग में वास्तिविक नियंतरन लेखा के पास भारत और चीन के सैनिकों में गोली बारी की घटना हुई है चीन के साथ सीमा पर भारत का गतिरोध लगातार बढ़ता ही जा रहा है सुत्र को मताबिक फिलाल LSE पर स्थिती काबू में है बता दे LSE पर भारत और चीन के बीच लंबे वक्त से गतिरोध जारी है हाला कि दोनों देशों की ओर से कुटनीतिक और सेनिस्थर पर स्थिती को सामाने करने की कोशिश की जारी है ध्यान देने वाली बात ये है कि 45 साल बाद सुमवार को पहली बार LSE पर भारत और चीन के बीच गोली बारी हुई इससे पहले 1975 में गोली बारी हुई थी वीरो रिपोर्ट एचबियन नियूज